जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, job u want के इस नए वीडियो में मैं आपका तहे दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए इस वीडियो में Bihar common interest competitive examination board की तरफ से जो Lateral Entry के लिए जो आपका कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम होता है दोस्तों, उससे रिलेटेड सारी की सारी जानकारी मैं आप लोगों को इस वीडियो में देने वाला हूं। दोस्तों सबसे पहले आप लोग ये Lateral Entry के बारे में थोड़ा सा समझिए। दोस्तों ये उन स्टूडेंट के लिए है जो डिप्लोमा करना चाहते हैं। दोस्तों डिप्लोमा के लिए bihar polytechnic का फॉर्म आता है दोस्तों, उसमें अप्लाई करने के बाद में आप लोगों का चयन होता है। लेकिन ये जो Lateral Entry वाला जो फॉर्म है दोस्तों, वो उन स्टूडेंट के लिए है जो वैसे स्टूडेंट है जो टेंथ के बाद पॉलिटेक्निक, पॉलिटेक्निक करना चाहते थे लेकिन कर नहीं पाए और आईटीआई उन लोगों ने किया या फिर ट्वेल्थ कर लिया है। तो ट्वेल्थ करने के बाद या फिर टेन के बाद आईटीआई कर लेने के बाद उनका डायरेक्ट सेकेंड ईयर के पॉलिटेक्निक के सेकेंड ईयर में उन लोगों को दोस्तों जो है डायरेक्ट एंट्री मिल जाती है, ये Lateral Entry वाला फॉर्म फिलअप करने के बाद। तो दोस्तों Bihar common interest competitive examination board की तरफ से ये आप लोगों को मौका जो है वो दिया गया। दोस्तों पाँच तारीख से इसका आवेदन जो है स्टार्ट हो चुका है। तो इससे रिलेटेड हम सारी की सारी जानकारी जो है आप लोगों को इस वीडियो में देने वाले हैं दोस्तों। तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए दोस्तों, और ये वीडियो को जितना हो सके अपने दोस्तों में शेयर करिए ताकि ये जानकारी उनके पास भी पहुँच जाए। तो दोस्तों चलिए वीडियो में आगे की ओर। ये आपका डिप्लो-, Bihar diploma lateral entry 2021 online फ-, आवेदन जो है वो लिंक एक्टिवेट हो जाएगा दोस्तों 5 जुलाई को। उसके बाद आप आवेदन आसानी से कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए इस फॉर्म में क्या-क्या रिक्वायरमेंट है और क्या-क्या लगने वाला है आप लोगों को और क्या डॉक्यूमेंट रहेगा, क्या कुछ है विशेष इसमें जानने की हम कोशिश करते हैं। दोस्तों यहाँ पर Bihar combined interest competitive exam board का ये जो Lateral Entry वाला जो है वो फॉर्म आपका पोर्टल पे अपलोड कर दिया गया है दोस्तों। नोटिफिकेशन जो है वो भी जारी कर दिया गया है। 5 जुलाई से आप इस फॉर्म को आसानी से भर सकते हैं। तो देख लेते हैं दोस्तों, ये पहले आपका Lateral Entry जो है वो होता क्या है। बिहार के विभिन्न पॉलिटेक्निक संस्थान में अभियंत्रण डिप्लोमा स्तर के विभिन्न पाठ्यक्रम के द्वितीय वर्ष में, यानी कि दोस्तों सेकेंड ईयर में डायरेक्ट प्रवेश के लिए आयोजित की जाने वाली डिप्लोमा प्रवेशिक प्रतियोगिता परीक्षा 2021 सम्मिलित होने के लिए दोस्तों आप लोगों को ट्वेल्थ साइंस या तो फिजिक्स या केमिस्ट्री से अनिवार्य होना चाहिए दोस्तों, और उसके अलावा आपका गणित या जीव विज्ञान जो है वो एक्स्ट्रा सब्जेक्ट में होना चाहिए, या फिर आप लोगों को ट्वेल्थ इंटर मैथ से या फिर उसके अलावा वोकेशनल से आपने टेक्निकल सब्जेक्ट से किया है तो भी आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, या फिर टेंथ के बाद आपने 2 साल का आईटीआई किया है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। Direct second year diploma direct second year में आप लोगों का जो है वो एंट्री होगा दोस्तों। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं हम लोग यहाँ पर। तो आपने यहाँ पर जैसे कि ऊपर वाले पैराग्राफ में भी था, यहाँ भी है दोस्तों। ट्वेल्थ जो है विथ फिजिक्स और केमिस्ट्री कंपलसरी सब्जेक्ट होना चाहिए दोस्तों। मैथमेटिक्स या फिर बायोलॉजी में से दोनों में से कोई भी एक सब्जेक्ट रहेगा तो आप चलेगा दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर ट्वेल्थ साइंस मैथमेटिक्स है या फिर ट्वेल्थ में कोई भी और आपका टेक्निकल वोकेशनल सब्जेक्ट था तो आप इस फॉर्म को अप्लाई के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर प्लस के टेंथ के बाद में आपने दो साल का आईटीआई किया है दोस्तों। दो आईटीआई जो होना चाहिए वो दो साल का कोर्स होना चाहिए। एक साल के आईटीआई वाले जो कोर्स किया है आपने वो तो उन लोग ये फॉर्म को नहीं भर सकते हैं दोस्तों। टेन के बाद आपने अगर दो साल वाला आईटीआई का कोर्स किया है तो ही आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। इसमें एज लिमिट की बात नहीं की गई दोस्तों, वो हम आप लोगों को इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है उस पर ले जाके बताने वाले हैं। और दोस्तों ये आप किस तरह से आप इसका रजिस्ट्रेशन करेंगे, क्या आप किस तरह से फॉर्म फी फ़ी है वो भरेंगे दोस्तों, ये सारा का सारा डिटेल वगैरह भी इसमें दिया हुआ है। तो यहाँ कह रहा है फर्स्ट विजिट करेंगे आप इसका Official website जो है उस पर जाने के बाद में यहाँ पर आपको होम पेज मिलेगा online application portal for BCECE LE 2021। वहाँ पर जाने के बाद में आप पूरा का पूरा जो है डिटेल वगैरह इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड करके पढ़ लेंगे दोस्तों और उसके बाद ही इसे अप्लाई करेंगे। यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट की बात कर लेते हैं तो पाँच तारीख से दोस्तों इसका आवेदन जो है आप लोग को स्टार्ट कर दिया जाएगा पाँच जुलाई से, और पाँच अगस्त तक आप आसानी से इस फॉर्म को भर सकते हैं। और नेट बैंकिंग के ज़रिए आप इसको पे कर सकते हैं पैसा, या फिर इसका जो फ़ी वगैरह है वो आप बैंकिंग चालान के ज़रिए भी पे कर सकते हैं। सात अगस्त तक आपको फॉर्म फ़ी भरने का मौका जो है वो मिलेगा दोस्तों। अगर आपने फॉर्म फ़ी भर फॉर्म भरते समय दोस्तों या फिर फ़ी भरते समय कोई गलती कर दी तो आपको सुधारने का मौका 10 या 11 तारीख, 10 से 11 तारीख यानी कि एक दिन का, दो दिन का मौका जो है वो दोस्तों आप लोगों को मिलने वाला है। एडमिट कार्ड इशू कर दिया जाएगा जैसे ही आपको फॉर्म फिलअप होने का डेट जो है वो समाप्त होता है, उसके बाद यहाँ पर अपडेट आपको कर दिया जाएगा। यहाँ पर जैसा कि आप लोग देख सकते हैं इंपॉर्टेंट लिंक वगैरह जो दिया हुआ है दोस्तों कैंडिडेट, यहाँ पर आप डायरेक्ट Official website पर भी जा सकते हैं दोस्तों, या फिर आप डायरेक्ट ही जब यहाँ पर लिंक एक्टिवेट कर दिया कर दिया जाएगा तो आप डायरेक्ट क्लिक नाउ पर क्लिक करके यहाँ पर डायरेक्ट आप फॉर्म भी फिलअप कर सकते हैं। हम यहाँ पर दोस्तों अभी आप लोगों को Official notification पर जाकर और भी ज़्यादा डिटेल में बताने का प्रयास करेंगे दोस्तों। यहाँ पर हम आ गए हैं इसके Official notification पे दोस्तों। यहाँ पर जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे दो तारीख को दोस्तों इसे अपडेट कर दिया गया है। यहाँ पर बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद द्वारा जो है ये जारी कर दिया गया है। डिप्लोमा प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा दो हज़ार इक्कीस द्वारा जो है Lateral Entry के लिए दोस्तों यहाँ पर जारी किया गया है। बिहार के विभिन्न पॉलिटेक्निक संस्थान में अभियंत्रण डिप्लोमा के स्तर के विभिन्न पाठ्यक्रमों के द्वितीय वर्ष में प्रवेश हेतु आयोजित की जाने वाली डिप्लोमा प्रवेशिक प्रवेश परीक्षा 2021 सम्मिलित होने के लिए क्या-क्या चाहिए दोस्तों, यहाँ पर पहले भी मैंने आप लोग को बताया है, यहाँ भी आप लोगों को साफ-साफ दिखा हुआ है दोस्तों। अब यहाँ पर हम लोग आते हैं दोस्तों, यहाँ पर देख लीजिए फोर्थ आयु सीमा के बाद जो आयु सीमा जो है इसका दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए, डिप्लोमा प्रवेश प्रतियोगी परीक्षा 2021 में सम्मिलित होने के लिए कोई अधिकतम या न्यूनतम आयु सीमा निर्धारित नहीं है। दोस्तों जैसा कि आप लोग यहाँ पर इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन में साफ साफ देख सकते हैं कि इसका ना ही आपका कोई मिनिमम एज लिमिट है और ना ही कोई मैक्सिमम एज लिमिट है दोस्तों। और एक बात और जान लीजिए, यहाँ पर चौथा नंबर का जो ऑप्शन है उसमें आप देख लीजिए ध्यान से, कह रहा है कि एक वर्षीय आईटीआई पाठ्यक्रम उत्तीर्ण छात्र इस फॉर्म को नहीं भर सकते हैं। अभियंत्रण अभियंत्रण डिप्लोमा पाठ्यक्रम के द्वितीय वर्ष के लिए इस प्रतियोगी परीक्षा के माध्यम से नामांकन हेतु योग्य नहीं माने जाएंगे। जैसा कि आप, मैंने आप लोगों को पहले ही कहा था कि अगर आपने टेंथ के बाद एक साल का आईटीआई किया है तो आप इस फॉर्म को नहीं भर सकते हैं। और किस तरह से आप आवेदन करेंगे, यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर स्टेप बाय स्टेप यहाँ पर दिया हुआ है दोस्तों, जो है वो लिंक इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन का और दोस्तों पीडीएफ का और जितना भी आपका इसका ये जो वेबसाइट है वो उसका लिंक जो है दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ, वहाँ जाके आप, आप आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं दोस्तों। और मैं यहाँ पर आ जाता हूँ, इसके एप्लीकेशन फ़ी की बात कर लेते हैं दोस्तों। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ी जो है सामान्य, पिछड़ा, अति पिछड़ा, अनुसूचित और जनजाति, दिव्यांग सभी के लिए ऑल जितने भी कैटेगरी के हैं दोस्तों, S C, S T, O B C या E W S, P W और दोस्तों यहाँ पर फिजिकल डिसेबल कैंडिडेट जितने भी कैंडिडेट है दोस्तों सभी के लिए सेम फीस है बाईस सौ रुपया। दोस्तों दो हज़ार दो सौ रुपया सभी के लिए यहाँ पर फ़ी एक समान रखा गया है। और आपको एडमिट कार्ड जो है वो यहाँ पर अपडेट करवा दिया जाएगा दोस्तों एग्ज़ाम के कुछ दिन पहले ही, जैसा यहाँ पर लिखा हुआ है दोस्तों। फॉर्म वगैरह एडिट करने का जो डेट है, डेट वगैरह जो है यहाँ पर प्रोवाइड करवा दिया गया है। हम इसको पहले कवर कर चुके हैं दोस्तों। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया हो। पसंद आया तो लाइक करिए, अपने दोस्तों में जितना हो सके शेयर कर दीजिए दोस्तों, ताकि उनको उन्हा, उनके तक भी ये जानकारी पहुँच जाए। और मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों। इसी तरह से जितने सारे भी अपडेट होते हैं वो मैं इस चैनल पर लेके आते रहता हूँ। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों।